नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। दोस्तों हाजिर हूँ मैं the tiger true story of vengeance and survival के Part-2 के साथ। दोस्तों काफ़ी विलंब के बाद अपलोड कर रहा हूँ ये पार्ट। ये जो स्टोरी है पूरे बुक में है और इस जाहिर है इसके कई पार्ट्स बनेंगे, लेकिन ये जो अभी तक मैंने स्टोरीज पढ़ी हैं tigerhunting की, उनमें से इसमें जो स्टोरी लिखने का जो तरीका है वो काफ़ी अलग है। इसमें राइटर ने, जॉन वेलेंट ने बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। टाइगर की हंटिंग तो है ही है, लेकिन उसके साथ बहुत और सारी चीज़ें मिक्स की हैं जिनको सेग्रीगेट करना ज़रूरी है। इसमें ज्योग्राफी भी है, इसमें पॉलिटिकल साइंस भी है, और इसके अलावा कई इंडिविजुअल लोगों के बारे में भी उन्होंने बहुत कुछ लिखा है जो मेरे हिसाब से एज ए नरेटर, अ, अप्रोप्रिएट नहीं होगा। हो सकता है राइटर को लगता हो वो सारी चीज़ें ज़रूरी हों। बहरहाल दोस्तों, पहले पार्ट में हमने जाना था कि जो इंस्पेक्शन टाइगर्स वहाँ पर थे, जो टीम बनी थी यूरी ट्रस्ट के अंदर, उस टीम को इंस्पेक्शन टाइगर्स कहा जाता था। उनका मुख्य काम था उस इलाके में जो ईस्टर्न पहाड़ है, प्रीमोरे का इलाका है, वहाँ पर फॉरेस्ट क्राइम्स बहुत ज़्यादा हो रहे थे, उनको रोकने का। फॉरेस्ट क्राइम होने का कारण ये था कि उनकी सोसाइटी में एक बदलाव आया था। मिखाइल गोर्बाचोव ने पेरेस्ट्रोइका इम्प्लीमेंट की थी। वहाँ पहले कम्युनिस्ट का शासन चलता था, सब कुछ गवर्नमेंट कंट्रोल था, उससे करप्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और देश उस ढंग से प्रोग्रेस नहीं कर रहा था जिस ढंग से वो लोग चाहते थे। लिहाजा उन्होंने पेरेस्ट्रोइका इम्प्लीमेंट की, यानी कि ओपननेस, अपने जो प्राइवेट लोग हैं वो वहाँ पर धंधा शुरू कर रहे थे, उसके अलावा बाहर की कंपनीज भी आ रही थी। तो जब एक सिस्टम बहुत लंबे समय तक चलता है और उसमें जब परिवर्तन आता है तो वो उसके बहुत दुष्परिणाम भी होते हैं, और रशिया उस समय इन्हीं दुष्परिणामों से गुजर रहा था। गरीबी बहुत हो गई थी, लोगों के रोज़गार चले गए थे, जिसकी वजह से उस इलाके में जहाँ पर वन संपदा बहुत ज़्यादा थी, फॉरेस्ट क्राइम बढ़ गए थे। वहाँ पे जंगली जानवरों को मारा जाता था और टाइगर्स जो थे उसका मुख्य निशाना थे, क्योंकि उनकी बड़ी भारी कीमत लोगों को मिलती थी ब्लैक मार्केट में। तो कई लोग रशिया के दूसरे हिस्सों से वहाँ जाके सेटल हो गए थे और वहाँ पर कोई रोज़गार उनके पास नहीं था, तो जंगलों में इलीगल शिकार करते थे।
जंगली जो वन संपदा है जिनमें जड़ी बूटियाँ थी उनका भी इस्तेमाल करते थे, और टाइगर्स और उसके अलावा और भी जो जानवर थे उनको मार के उनको भी बेचते थे इलीगली। तो इस प्रकार जो फॉरेस्ट क्राइम बढ़ा था उसको रोकने के लिए यूरी ट्रस्ट की टीम वहाँ पे आई थी। अब चूँकि इस बार इस व्यक्ति को मार दिया था और उसमें एक टाइगर इन्वॉल्व था, जंगली जानवर, लिहाजा यूरी ट्रस्ट को वहाँ बुलाया गया। और जैसा कि मैंने पिछले एपिसोड में बताया था कि मार्को की लाश उन्हें जंगल में मिल गई थी, जो ड्रैग मार्क बना हुआ था उसको फॉलो करते हुए वो जंगल में गए और एक जगह पर बड़ी बुरी कंडीशन में मार्को की बॉडी पड़ी हुई थी, जो दूर से देखने में लग रहा था एक कपड़ों का ढेर है, लेकिन जब पास में गए तो उन्होंने देखा कि कपड़ों के साथ ही उसकी बॉडी का पार्ट भी मिक्स हुआ पड़ा है और बड़े बुरे ढंग से वहाँ पर गिरा हुआ है। ट्रस्ट और उनके साथ जो मार्को के फ्रेंड्स थे, उसके पड़ोसी थे, वो सब लोग बड़े शॉक्ड थे ये सब देख के। जाहिर है इस हालत में किसी इंसान की लाश को देख के किसी को अच्छा तो लगता नहीं है। वहाँ पर ट्रस्ट ने उनसे कहा कि वो लोग इस बॉडी के पार्ट को जो भी रहा है उसे इकट्ठा करके ले जाएं। तो जो उसके मित्र थे, उसके साथी थे मार्को के, उन्होंने उन सारे बॉडी पार्ट को एक कंबल में लपेटा और उठा लिया वहाँ से। ट्रस्ट ने अपने इंस्पेक्शन टाइगर्स के साथ निश्चय किया कि वो आगे जाएंगे। मार्को के साथ ही तो वापस लौट गए उसकी बॉडी को लेके, और उनके साथ जो पुलिसमैन था बुश, वो भी साथ में आ गया। तो जाहिर था वहाँ पर इंसान की मौत का सवाल था, तो एक पुलिसमैन भी चाहिए था, उसकी गवाही भी चाहिए थी, और बुश उस काम के लिए वहाँ पे आया था। अब ट्रस्ट और उनके टीम के साथ ही आगे बढ़ने लगे उस ओर जहाँ उनको आशंका थी टाइगर गया था। बहुत कॉशियसली, बहुत केयरफुली वो आगे बढ़ रहे थे, लेकिन टाइगर उन्हें कहीं दिखाई नहीं दिया। चारों तरफ सन्नाटा था और कड़ाके की ठंड थी, बर्फ़ थी आसपास। उसमें भी उन्हें ये लग रहा था कि कहीं से टाइगर उन्हें देख रहा है और उनके हर मूवमेंट को नोटिस कर रहा है। और यहाँ से जब वो आगे जा रहे थे टाइगर की खोज में, तो उन्हें ये लग रहा था कि अब जहाँ वो जा रहे हैं वो टाइगर का कंफर्ट जोन है और चीज़ें उसके फेवर में होंगी। हालांकि यहाँ पर जो ये लोग थे उनमें से ज़्यादातर लोगों के पास गनें थी, ट्रस हालांकि अपने वीडियो कैमरा को लेके शूटिंग कर रहे थे, चीज़ों को इकट्ठा कर रहे थे, और वहाँ पर उनके सामने एक समस्या और थी कि उनके पास टाइगर को मारने की परमिशन नहीं थी। सरकार की परमिशन चाहिए थी टाइगर को मारने के लिए। अब वो परमिशन उनकी मॉस्को से आनी थी। हालांकि इमरजेंसी के केस में वो टाइगर पे फायर कर सकते थे, अगर टाइगर किसी इंसान पर हमला कर रहा हो या उन पर हमला कर रहा हो तो सेल्फ डिफेंस में वो मार सकते थे। लेकिन कानूनी तौर पे उनके पास कोई परमिशन नहीं थी जो कायदे से उनको लेनी थी, क्योंकि वो एक टीम के हेड थे और कानून को पालन करवाना उनका काम था, तो खुद भी उनको कानून का पालन करना था। तो ये भी एक उनके दिमाग में बात चल रही थी कि उनके पास इस टाइगर को मारने का परमिशन नहीं है। लेकिन जो चीज़ उनको सबसे ज़्यादा खटक रही थी वो थी मार्को की हालत और उसकी मौत। मार्को से पहले एक बार वो मिले थे, वो जंगल में इस इलाके में आए हुए थे घूमने के लिए, तो मार्को के केबिन के पास में आए थे। अच्छा, यहाँ पर जो मार्को का केबिन बना हुआ था वो कोई बहुत अच्छा केबिन नहीं था, बल्कि उन इलाकों में जो पुरानी व्हीकल, पुरानी गाड़ियाँ छोड़ी हुई थी, उनमें से एक गाड़ी ये थी जिसके, जिसको टायर हटा दिए गए थे और जो उसका ऊपरी पोर्शन था उसमें लकड़ियाँ डाल के उसे एक तरह का केबिन का शेप दे दिया गया था। तो एक वाहन के अंदर ही मार्को का केबिन बना हुआ था। तो एक बार जब इंस्पेक्शन के लिए उस इलाके में आए हुए थे यूरी ट्रश, तो मार्को के पास पहुँचे थे। उस इलाके में जब उन्होंने देखा तो जो पास में एक नाला बहता था वहाँ पर उन्हें एक बर्तन में बैजर मिला। बैजर बिज्जू एक जानवर होता है जंगली। वहाँ पर बिज्जू को मारने की परमिशन नहीं थी और मार्को के पास कोई लाइसेंस्ड हथियार भी नहीं था। तो जब ट्रस्ट ने मार्को से इंक्वायरी की कि उसने इस जंगली जानवर को क्यों मारा, इसको मारने की परमिशन नहीं है, मार्को ने पहले बहाने बनाए। उसने कहा कि कुत्ते ने इसे मार दिया था इसलिए उसने यहाँ पे रख लिया। लेकिन जब ट्रस्ट ने इंक्वायरी की, उसने अपनी जेब से एक चाकू निकाला और बैजर की बॉडी से पैलेट निकाला। जाहिर था उसको गोली से मारा गया था। तो मार्को के पास कोई और बहाना नहीं रहा, तब उसने स्वीकार कर लिया।
तब ट्रस्ट ने उससे कहा कि उसके पास कोई लाइसेंस गन नहीं है, उसके पास यहाँ शिकार करने का लाइसेंस नहीं है, उसके पास लाइसेंस हथियार नहीं है, तो वो ट्रबल में आ जाएगा। या तो मैं उसको अरेस्ट करूँ, अगर वो अरेस्ट नहीं चाहता है तो शराफत के साथ अपने इलीगल हथियार मुझे सौंप दे। जाहिर था वहाँ जंगल में कुछ ऐसी जगहें थी जहाँ पर पोचर्स अपने हथियार रखते थे, जैसे मार्को ने रखा था वैसी और पोचर्स थे, वो भी जंगलों में कहीं ऐसी जगह हथियार रख लेते थे, अपने घर पे नहीं रखते थे। तो उसी हथियार को लाने के लिए मार्को चला गया जंगल में। यहाँ पर ट्रस और उनके साथ गोरबरुको था जो उनका टीम मेंबर था, उन दोनों ने मार्को की एब्सेंस में उस इलाके का छानबीन शुरू की कि यहाँ क्या-क्या और चीज़ें हो सकती हैं, क्या कहीं आसपास कुछ और उन्हें निशान मिल रहे हैं इलीगल एक्टिविटी के। तो सारी चीज़ों को छानते रहे और साथ में इंतज़ार करते रहे कि ये कब वापस आएगा। तो करीब करीब 20 मिनट के बाद मार्को वापस आया और एक गन के साथ वापस आया। उसके पास जो गन थी उसका कोई लाइसेंस नहीं था, लिहाजा उसको ट्रस्ट ने अपने कब्जे में ले लिया और मार्को को बिना किसी और कार्रवाई के छोड़ दिया। उस समय ट्रस्ट के दिमाग में ये बात थी कि जो मार्को है उसने शायद ये छोटे-मोटे जानवर, बिज्जू, इस तरह के जानवरों को ये मार देता है, जो था तो इलीगल लेकिन बहुत बड़ा क्राइम नहीं था। उस समय उन्हें ये आइडिया नहीं था कि वास्तव में जो मार्को है वो कितना बड़ा पोचर है। अब वो पोचर बना था अपनी गरीबी के कारण, उसके पास कोई रोज़गार नहीं था। वो पहले फौज में था, जैसे ट्रस्ट फौज में था, मार्को भी फौज में था, लेकिन फौज से वो 1971 के आसपास रिलीव हो गया और उसी इलाके में सेटल हो गया, जबकि उसका घर था बिल्कुल दूसरे इलाके में रशिया के। वो अपने घर वापस नहीं गया जहाँ उसका जन्म हुआ था या जहाँ उसके और रिश्तेदार रहते थे, बल्कि सोबोलोनी में ही अपने वाइफ के साथ रहने लगा। अब वहाँ कोई रोज़गार उसके पास नहीं था तो जंगल में जाके पोचिंग करने लगा। वहाँ पर बहुत सारे लोग इस तरह के काम करते थे, क्योंकि एक टाइगर को मारना करीब करीब पाँच हज़ार डॉलर उसके को मिल जाते थे, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट हुआ करता था। तो शायद मार्को के दिमाग में यही बात थी कि वो किसी टाइगर को मार के या और जानवरों को मार के उसे स्मगल करे, इलीगली बेचे, जिससे उसके पास खूब पैसा आ जाएगा। और ये पैसा मुख्यतया चाइना से आता था। लेकिन जिस समय ट्रस्ट ने उसे कन्फ्रंट किया था, उसको पकड़ा था एक बैजर के साथ, उस समय ट्रस्ट को इसका बिल्कुल आइडिया नहीं था कि मार्को कितना बड़ा पोचर है। बहरहाल अभी मार्को की लाश को उसके रिश्तेदार उठा के लेके गए थे, उसके आस पड़ोसी लोग, और ट्रस और उनके साथ ही लोग आगे गए थे टाइगर की खोज में। अंधेरा होने लगा था, तो उन्होंने निश्चय किया कि आज वो अपने आगे के अभियान को यहाँ पर छोड़ के वापस जाएंगे, दोबारा फिर शुरू करेंगे टाइगर की खोज। लिहाजा वो वापस चल पड़े मार्को के केबिन की ओर। और वापसी में भी वो सारे निशानों को देखते हुए आ रहे थे। इस प्रकार चलते चलते वो पहुँचे मार्को की केबिन के पास में, और बड़ी आश्चर्यजनक चीज़ें उन्हें वहाँ पर दिखाई दी जो नॉर्मली नहीं दिखाई देती हैं। वो देख रहे थे कि वहाँ पर जो उसका पानी पीने वाला बर्तन था मार्को का, वो भी बिल्कुल क्रश किया हुआ था, और मार्को की जो कुल्हाड़ी थी उसका जो हत्था था पकड़ने का, उसको भी चबाया हुआ था। वहाँ पर कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पर मार्को की स्मेल हो या मार्को का टच हो, जिससे उस हर चीज़ को खंगाला गया था। और वहाँ पर उन्होंने एक और चीज़ जो नोटिस की वो ये थी कि मार्को के केबिन के चारों तरफ टाइगर के पैरों के निशान थे। ट्रस्ट ने और क्लोजली उन निशानों को एनालाइज करना शुरू किया, देखना शुरू किया, तो उन्हें ये भी पता चला कि टाइगर वहाँ पर एक दिन में नहीं आया था। ये जो अभी मुलाकात हुई थी, जैसा कि उन्होंने पहले सोचा था कि टाइगर उस इलाके में आया और मार्को जब अपने केबिन की ओर आ रहा था तो उसको टाइगर ने मार दिया। वहाँ पर जो निशान थे उससे ये लग रहा था कि टाइगर कुछ टाइम से वहाँ पर था। वहाँ पर ऐसे निशान भी मिले थे जहाँ पर टाइगर चक्कर लगाते हुए उसने रेस्ट किया था और केबिन की ओर देखा हुआ था। अब यह निश्चित करना बाकी था कि वो मार्को के लिए आया था या मार्को के पास जो कुत्ते थे उनके लिए आया था। मार्को के पास कुत्ते भी थे। और ये चीज़ उन्होंने और नोटिस की कि कम से कम एक दो दिन से टाइगर वहाँ पर था, उस इलाके उसके केबिन का चक्कर लगा रहा था।
तो इन सारी चीज़ों को देख के ट्रस्ट को एक और घटना याद आई जो उन्होंने पहले देखी थी। वहाँ से एक इलाके में टाइगर ने एक व्यक्ति को मारा था जिसका नाम था खोमेंको। खोमेंको रिलेटिवली यंगर था, करीब 36 साल की उसकी उम्र थी। वो वहाँ आके सेटल हुआ था, लेकिन पेरेस्ट्रोइका इम्प्लीमेंटेशन के दौरान खोमेंको भी बेरोज़गार हो गया और उसको भी यह बात पता चली कि वहाँ इलीगल शिकार करने से काफ़ी अच्छा पैसा मिल सकता है और अगर वो टाइगर को मार लें तो टाइगर को कुछ लोग वहाँ पर टोयोटा भी कहते थे, यानी कि एक टोयोटा की लग्जरी गाड़ी आप खरीद सकते हैं अगर आप एक टाइगर को मार के उसे बेच दें इलीगली। इतना पैसा टाइगर का मिलता था। तो खोमेंको को ये बात चली थी, उसके बच्चे भी थे और रोज़गार उसका ख़त्म हो गया था, मकान पुराना था। तो खोमेंको ने उस इलाके में इलीगल शिकार करना शुरू कर लिया। तो ट्रस्ट ने उसे पकड़ लिया था एक बार, लेकिन ट्रस्ट को जब पता चला खोमेंको की आर्थिक स्थिति के बारे में, उसकी फैमिली के बारे में, तो उसने उसे छोड़ दिया, क्योंकि उस समय तक खोमेंको कुछ बड़े-बड़े शिकार नहीं किया करता था, टाइगर्स को नहीं मारता था, बल्कि छोटे-मोटे इलीगल काम वहाँ पर करता था। लेकिन एक बार खोमेंको उस जंगल में चला गया, उसको जंगल में जा रहा था तो उसे टाइगर के पैरों के निशान दिखाई दिए। तो निशानों को देख के उसके मन में लालच वही आया कि अगर एक टाइगर को मार लिया जाए तो जो आर्थिक तंगी उसकी है उससे उसे कुछ हद तक निजात मिल जाएगा। तो उस पैरों को निशान को फॉलो करते हुए वो जंगल में बढ़ा। वहाँ पर एक लॉगिंग कम्युनिटी थी जहाँ पर एक चौकीदार भी था, उससे खोमेंको की मुलाकात हुई। तो चौकीदार ने उसको बताया कि रात को उसने इस इलाके में काफ़ी शोर सुना था, टाइगर का शोर था, शायद उसका मुकाबला बोर से हो गया था, जंगली बोर से, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, बड़े साइज़ का होता है और टाइगर के लिए उसको कंट्रोल करना, मारना आसान नहीं होता है। तो शायद उसको मारने की कोशिश की टाइगर ने, जिसकी वजह से दोनों में काफ़ी देर तक भिड़ंत तो होते रही। तो यह बात सुनकर खोमेंको थोड़ा और खुश हुआ, क्योंकि उसको इस बात का कंफर्मेशन मिल गया इस जंगल में टाइगर था और क्योंकि इसने सुना है उसके बारे में तो आसपास ही कहीं पर है। लिहाजा वो उस तरफ चल पड़ा जहाँ से चौकीदार ने उसे बताया था कि रात को उसने आवाज़ सुनी।
जब वो वहाँ गया तो उसने वहाँ जो निशान देखे पैरों के, उससे उसे पता चला कि कोई बोर को नहीं मार रहा था टाइगर, बल्कि यहाँ पर दो टाइगर्स थे जिनमें टेरिटरी के लिए शायद झगड़ा हुआ, क्योंकि वहाँ जो पैरों के निशान थे वो दो टाइगर्स के थे और उसके बाद दोनों अलग-अलग दिशा में गए थे। तो एक दिशा में उन्होंने नोटिस किया खोमेंको ने कि जो पैरों के निशान गए हैं वहाँ कुछ खून भी गिरा हुआ है। तो जाहिर था ये जो टाइगर था ये कुछ घायल हो गया है, इसके पंजे में शायद चोट लग गई है। तो खोमेंको ने उसे फॉलो करना शुरू किया, जो दूसरी तरफ टाइगर के पैरों के निशान गए थे उसको उन्होंने छोड़ दिया। खोमेंको फॉलो करते हुए एक जगह पहुंचा तो शायद उसे ये आभास हो गया, उसने देखा कि क्या हुआ पता नहीं, लेकिन उसने जो ग्लव्स पहने थे वो उतार के उसने ज़मीन में डाल दी। जाहिर था अपनी जो उसके पास हथियार था, बंदूक थी, उस पर अच्छी पकड़ बनाने के लिए उसने अपने ग्लव्स निकाले और उसके बाद वो ग्लव्स से कुछ और आगे बढ़ा था तो शायद उसे टाइगर दिखा या उसी समय टाइगर ने उस पर हमला कर दिया। उसने अपनी गन से फायर भी किए, लेकिन टाइगर पर उसका असर नहीं हुआ। टाइगर को अगर गोली लगी होगी तो शायद उसकी बॉडी में चली गई, उसके वाइटल ऑर्गन्स में फायर नहीं लगा, जिससे टाइगर को गुस्सा आया और उसने एक पंजे से उस पर हमला किया और उसे नीचे गिरा। उसके बाद उसे गर्दन से पकड़ा और उसे झिंझोड़ा, इतनी ज़ोर से झिंझोड़ा कि उसका हाथ और पैर की हड्डियां फ्रैक्चर हो गई। उसके बाद टाइगर ने उसे छोड़ा और वहाँ से चला गया। इससे ये कंफर्मेशन था कि टाइगर ने उसे मारा तो ज़रूर था, लेकिन उसको खाया नहीं था। जब खोमेंको वापस नहीं आया काफ़ी देर तक, तब इस जो चौकीदार को पता था कि वो गया हुआ है, उसने बताया वहाँ के लोगों को कि वह जंगल में खोमेंको गया था, वो वापस नहीं आया। तब वो लोग एक बुलडोजर लेके उस इलाके में गए। तब उन्होंने देखा एक जगह खोमेंको की लाश पड़ी हुई है। फिर उन्होंने पुलिस को इन्फॉर्म किया, फिर पुलिस आई, फिर वो बुलडोजर लेके वहाँ पर गए और खोमेंको की लाश को उठाया पुलिस की प्रेजेंस में। उसके बाद वापस आ गए। उसके बाद ट्रस्ट वहाँ गए, ट्रस्ट ने अपने ढंग से इंक्वायरी की। तब उन्होंने पाया कि जब पुलिस खोमेंको की लाश को उठा के ले जा रही थी तो टाइगर वहीं छुपा हुआ था और ये सब देख रहा था। उतनी हैवी मशीनरी वहाँ पर आ गई थी, उससे भी वो डरा नहीं, वहाँ से वो भागा नहीं।
लेकिन यहाँ पर जो मार्को को मारा हुआ था और खोमेंको को मारा था, दोनों में एक डिफरेंस था। उस केस में डिफरेंस ये था कि टाइगर घायल था और उसका पीछा खोमेंको कर रहा था, उसको मारना चाह रहा था, और जब टाइगर ने उस पर हमला किया, उसको मारा, तो मार के उसे छोड़ दिया, उसे उसने खाया नहीं, उसका कोई इरादा उसे खाने का नहीं था, यानी कि वो maneater नहीं था। लेकिन यहाँ पर मार्को के केस में स्थिति अलग थी। मार्को की बॉडी के पार्ट को खाया हुआ था, यानी कि यहाँ पर अगर मार्को को मारा था टाइगर ने, खाने के लिए मारा था और उसे वो जंगल में खींच के लेके गया था, तो तब इनिशियली क्रश ये समझ रहे थे शायद ये वही टाइगर है जिसने खोमेंको को मारा, लेकिन दोनों के व्यवहार में अंतर है। उस टाइगर के बारे में क्रश ने बाद में भी सुना था कि उसने कई जानवरों को मारा था, लेकिन जानवरों को मारना कोई टाइगर का अपराध नहीं माना जाता था। लेकिन यहाँ पर एक इंसान को मार दिया था और इसमें कुछ अलग किस्म की कहानी सामने आने वाली है। आने वाले समय में शायद इस इलाके में, सोबोलोनी के इलाके में कई लोगों को शायद अपनी जान गंवानी पड़ेगी अगर इस टाइगर को समय रहते न मारा गया हो। तो दोस्तों ये था Revenge of Tiger की स्टोरी का Part-2। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। जल्दी ही अगले पार्ट के साथ हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।